सपा के वरिष्ठ नेता और रामपूर से सांसद आजम खान की हालत अब भी क्रेटिकल बनी हुई है उनका और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान का लखनव के मेदांता स्पताल में इलाज चल रहा है बताया जा रहा है कि आजम खान तेजी से ठीक हो रहे थे लेकिन बीते दिनों उनकी तब्यत फिर से बिगड़ गई उन्हें आईसीउ में शिफ्ट करना पड़ा तब ही से उनकी हालत गंभीर बनी हुई है हलाकि डॉक्टरों का कहना है यह नियंतरण में है ओधर आजम के बेटे अब्दुल्ला आजम की हालत अब इस्थिर है उनकी कोरोना रिपोर्ट नेगिटिव आई है मिली जानकारी के अनुसार सपासान सद आजम खा आईसीउ में तीन से पाँच लीटर अक्सीजन सपोर्ट पर रखे गया है उनके फेफडों में फाइब्रोसिस और कैविटी मिली थी इस बीच आजम खा के तेजी से ठीक होने की खबर आई थी उनने आईसीउ से जनरल वाइड में शिप्ट किया गया था लेकिन उनकी हालत फिर से बिगड़ गई उनने दोबारा आईसीउ में शिप्ट करना पड़ा